राम राम सा, आप सबने मेरी क्रिसमस, माने भी मेरी क्रिसमस। तो हमने Christmas tree बाई किया और उसमें हमारे साथ धोखा हो गया। बाई किया था तो उस पर लिखा हुआ था कि दस किलो वेट है और लगभग पाँच फीट का हाइट आएगा, चार फीट का हाइट आएगा, तीन पार्ट में आएगा। और जब आया, एंड टाइम पे आया, उसमें से middle पार्ट गायब था। हमने market में भी सब जगह ढूंढा पर हमको कोई ऑप्शन मिला नहीं, तो जो भी आया था उसी को हम लोगों ने डेकोरेट कर लिया। नहीं करते तो हमारे बच्चे घर को सर पे उठा लेते। अब इसकी भी कहानी ये है कि पहले Christmas tree बाई नहीं किया इंडिया के हिसाब से कि एंड टाइम तक सब चीज़ें मिल जाती है, तो शुरू के दो वीक तो मौसम ख़राब हो गया, वैसे market जाना नहीं हुआ। और लास्ट वीक market गए थे, सब जगह पे ढूंढा तो हमको कहीं मिला भी नहीं। फिर लास्ट वीक ही हमने order कर दिया था online अमेज़न से, और उसमें हम लोगों के साथ में ये चोट हो गई। फिर हम लोग फ्राइडे को वापस से पूरा market में ढूंढ के आए। अब आप सोचिए, England में रहते हैं, क्रिश्चियन कंट्री है, और ख़रीदने के लिए हमको एक Christmas tree तक नहीं मिला। बाकी दस ग्यारह फीट के थे तो हमने वो बाई नहीं किए, हमको लगा कि पाँच छः फीट तक बहुत है, जो हमको मिला नहीं। ये तो हमारी इस Christmas tree की कहानी हो गई। अब आगे फिर बच्चों के लिए स्टार्ट किया हमने, तो जैसा सोचा था वैसा नहीं है, पर वो कहते हैं ना कि ना मामा से काना मामा अच्छा, तो वैसा ही सोचा कि चलो नहीं से तो जो भी है जैसा भी है इसी से काम चला लेते हैं। बच्चे खुश हो गए यही देख के कि कुछ तो है। अब रेहू ने काफ़ी हेल्प किया Christmas tree को ओपन करने के लिए और उसको डेकोरेट करने के लिए हेयांश ने भी किया। और किट्टू ने जब ओपन किया था तब तो देख लिया। बाकी आज क्रिसमस इवनिंग है, क्रिसमस ईव सॉरी हाँ, तो आज क्रिसमस ईव है और अभी तक हमारे किट्टू को ये भी नहीं पता कि घर के अंदर Christmas tree है, डेकोरेट कर रखे हैं, उससे छुपा के रखा हुआ है, क्योंकि वो देख लेता तो जैसी हालत में वो है अभी शायद मिलता नहीं। तो किट्टू को हमने जेल के अंदर बंद करके रखा हुआ है एक रूम में कल से।
उसको बाहर नहीं निकाला। और अगर बाहर निकलता भी है तो रेहू और हियांश के रूम को हम लोग बंद कर देते हैं ताकि उसको पता भी ना चले। तो छोटे बच्चे होते हैं, बड़े बच्चे होते हैं, तो काफ़ी सारी चीज़ें होती है, प्रॉब्लम्स आती है। अब सुबह Christmas tree का किट्टू को पता चलेगा तो देखते हैं उसका रिएक्शन क्या रहता है, कैसे रिएक्ट करता है। कल रात को वो बाई करने के लिए भी नहीं गया अपने बहन भाई को गुड नाइट विश करने के लिए, तो भी बहुत लड़ाई झगड़ा किया हम लोगों से, पर हमने उसको अलाउ नहीं किया, ऐसा है। और Christmas tree से ज़्यादा का तो ये जो उसको सजाने का सामान है वही आ जाता है। छोटी छोटी चीज़ें होती है, कितना कुछ होता है। पर चलो अच्छा है, यहाँ पे सितंबर से ही shopping स्टार्ट हो जाती है। हम लोग लेट हो गए कि ले लेंगे ले लेंगे। अब कल ऋषि जी हमारे कह रहे थे कि इससे अच्छा तो इंडिया ही है, वहाँ पे दिवाली के रात में जाओ नौ बजे तक पटाखों की दुकान खुली मिल जाती है, बाज़ार से कोई भी सामान लेके आओ, लास्ट मोमेंट तक सब कुछ मिलता है। और यहाँ पे दस दिन पहले ही Christmas tree ख़त्म हो गए। कैसा देश, कैसे लोग, कैसी दुकानें, कुछ समझ में ही नहीं आता है। एक चीज़ और बोलते हैं ऋषि कि घर से बाहर निकलो तो दो ही चीज़ मिलती है यहाँ पे, एक मिलता है अंडा और दूसरा मिलता है ठंडा। तो घर से बाहर रखते से ही कदम बहुत ठंड है, और खाने के लिए वेज के नाम से भी अगर कुछ लेते हैं तो भी उसमें एग आता ही आता है। कितना भी वेजिटेरियन के नाम से ये लोग बेचे हैं उनमें एग डाल देते हैं। तो कहीं ना कहीं से लोग बेचारे हम जैसे लोग फंसे पड़े रहते हैं कि क्या खाएं क्या नहीं खाएं। एक एक चीज़ चेक करके लानी पड़ती है। कोशिश करते हैं बाहर का ना ही खाए, पर कभी-कभी लेके आते हैं तो उसमें भी फिर सेलेक्टिव चीज़ होती है। आजकल तो बाहर से कुछ भी खाने पीने में डर लगता है कि पता नहीं क्या निकल जाएगा, क्या है नहीं है, क्या बोल के क्या मिल रहा है खाने के लिए हमको। बाकी बच्चों ने Christmas tree सजाया है, बताइएगा कैसा लगा। बाकी हमारी रेहू और हेयांश के तो वीडियोस आप देखते ही रहते हैं, और हमारा घर का छोटा सुपरस्टार किट्टू है, उसको भी आजकल समझ में आता है कि वीडियो रिकॉर्ड कैसे होता है, क्या हो रहा है। और अभी सवा दो साल का होने वाला है वो, कुछ कुछ बोलना सीख रहा है, कुछ हिंदी, कुछ इंग्लिश, तो नई नई चीज़ें बोलने का ट्राई करता है। आजकल नया शब्द सीखा है फायर, तो सब जगह पे फायर फायर करता रहता है। तो हमारे सामने वाले घर में आग भी लग गई थी अभी कल कल तो परसों, सॉरी परसों। अब उसमें भी आप लोग बिलीव नहीं करेंगे, पाँच से आठ मिनट के अंदर फायर फायर इंजन आ गया था। हम्म फायर इंजन आ गया था, डॉक्टर्स सारा कुछ। मैं तो देखते ही रह गई कि इतना फास्ट सर्विस। और दूसरी चीज़ ये थी कि घर के बाहर कोई निकल के हालचाल पूछने वाला नहीं था, सब अपने अपने घरों में थे। हम लोग इंडिया में थे तो हमारे पास में किसी ने ऐसे ही बाढ़ जला दी थी, तो सौ डेढ़ सौ लोग तो ऐसे ही इकट्ठे हो गए थे। और यहाँ पे घर में आग लग गई, बच्चे बाहर आ गए, तो भी कोई किसी को किसी से कोई मतलब नहीं है। मुझे तो इंडिया की बहुत याद आती है। मेरा बस चले तो मैं तो वापस लौट जाऊँ, सोच रही हूँ लौट ही जाती हूँ मैं। बच्चे और इनके पापा यहाँ पे रह लेंगे, बच्चे पढ़ लेंगे, मैं और किट्टू इंडिया चले जाते हैं। आप क्या सोचते हैं इस बारे में? कमेंट करके ज़रूर बताइएगा मेरी रिहू को कि मेरे को इंडिया जाना चाहिए या नहीं जाना चाहिए। Okay then, bye, see you, merry Christmas.